इस वीडियो के माध्यम से हम LHB कोचिज के पाउर कार में लगे पार्किंग ब्रेक या हैंड ब्रेक को जानने की कोशिज करेंगे इस सरकिट डियाग्राम में एंड ब्रेक में लगे विविन कंपोनेंट्स के नाम के बारे में बताया गया है तो देखे सभी कंपोनेंट्स दरसाय गया है और निमेटिक सिस्टम दिखाया गया है एंड वील गूमता है तो ब्रेक लगते हैं या रिलीज होते हैं दोनों केबल्स की मूवमेंट होती है जैसे इस हैंड वील को अगर हमने कलोकवाइस गूमाया है तो ये त्रेडिट स्पि Conse planning द्रेटिग लगी है दोनों साइड में जिसमें अपने फ्लेक्ष बाल अके फ्ला की मुए यह एंड ब्रेक लगना टोटली मैकानिकल बेसिस पर हैं। निमेटिक प्रेसर सिर्फ ब्रेक इंडीकेटर को हिस्तोमें। निकेटल रेड हो जाते हैं जैसे हम वील को clockwise घुमाते हैं तो हमारी यह केबल ऊपर खिचती है जैसे clutch wire होता है हमारे scooter में या bikes में उस तरह से खिचता है और cylinder में लगे lever को खिचता और brake अपलाई हो जाते हैं और indicator रेड हो जाते हैं दोनों तरफ के indicator red होने चाहिए हैं यह तीन दर्षाता है अब इसको एंटी क्लोक वाइज घुमाएंगे तो हमारे एंड ब्रेक रिलीज हो जाएंगे देखिए ये बैवल गीर के माध्यम से इस थ्रेड स्पिंडल से जुड़ा है और ये ब्लोक जैसे नीचे जाते हैं तो फ्लक्स बॉल केबल नीचे की तरफ जाती है जो लीवर को पीछे धकेल देती है और यहां रोलर लीवर वाल से प्रेसर रिलीज हो जाता है जो की ब्रेक इंडिकेटर्स में गया था और लाल को ग्रीन कर देता है अब इयर प्रेसर टोलर लीर वाल तक आकर रुका होज आए यह भी से ऐंड ब्रेक इंडिकेटर क्रीन दिखा रहें दोनों तरफ के आणड ब्रेक इंडिकेटर ग्रीन है अब केबल अरेंजमेंट्स को देखते हैं नीचे अंडर फ्रेम में कैसे गई हुइ है ये गाड़ वान मन लगे एन प्रेक उनिट से दोनों केबल नीचे की तरह आई हुई है अंडर फ्रेम डीज जो सामने दिखाई दे रही है हमारी तिन त्रेकी केबल उती है आगे दो छोटी और बड़ी केबल से जुड़िये हूएं देखिए दोनों केबल गार्डवान से नीचे की तरफ आ रही हैं और आगे जा रही हैं जहां एक केबल जाइंट के मादम से सौट और लॉंग फलेक्स बाल केबल से जुड़िये हैं ये दोनों पिन दिखाई गई ह देखिए ये short और long cables है 4024 और 2333 mm ये cable एक outer inner cable की तरह होती है जैसे क्लच वायर होती है इसमें cable outer में slide करती है और ये एक lever के मादम से जुड़ी है ये cable end है ये lever है जो slender में lever आगे पीछे होती है तो break लगते हैं या release हो जाते है ये एक fork end है जिसमें cable का end लगाएगा ये ball joint है यहीं तक outer रहता है बाल joint तक आगे cable का अंदर का हिस्सा रहता है cable wire रहती है देखिए जैसे lever खिचता है तो हमारे brake केली पर चलते हैं और brake लगते हैं hand brake wheel नमबर एक और wheel नमबर साथ पर लगे हैं दो wheel पर ही लगते हैं जैसा कि दिखाएगा है ये दिखाएगे हैं cable joints पिन के मादम से जड़े हैं ये hand brake indicator चलिए अब देखते हैं कि hand brake unit में pneumatic system कहां से कहां है देखिए brake panel में 6 liter capacity का एक एक चलरी रिजर वायर लगा है ये चोकित शिर्फ hand brake indicators के लिए हैं इसमें देखेंगे दो पाइप जुड़े हुए हैं एक पाइप ब्रेक पैनल से हैं दूसरा पाइप ये सीधा रोलर लीवर वाल में जाएगा अंडर फ्रेम से ओता हुआ ये पाइप चला गाया अंडर फ्रेम की तरब यहां से बैंड हो गया और यहां से सीधा अंडर फ्रेम से पूरे अंडर फ्रेम के नीचे होता हुए यह आप सामने T दिखाई दे रही है ये रोलर लीवर वाल से आई है और दोनों साइड के इंडिकेटर की ओर चली गई है यहीं से दोनों इंडिकेटर में जाता है दोनों साथ साथ चल रही है देखे अंडर फ्रेम में गार्डवान की तरफ जाती है दोनों पाइप यह देखेंगे एक इंडिकेटर्स के लिए और यह रोलर लियरवाल में चला गया प्रैसर एक बीसी का प्रैसर रहता है बीस यह दोनों पाइप में आपके सामने दिखाई दे रही है जो कि रोलर लियरवाल में जुड़ी हुए नीचे से आई है तो चलिए अब देखते हैं कि अगर क्या डिपक्ट है तो क्या करना चाहिए हमारे जैसे हैंडबरेक कि कई बार जाम हो जाते है लेवर जाम हो जाती है या केबल टूट जाती है तो कैसे करें देखिए यह सामने दिखाई दे रही है कई बार केबल का एंड टूट जाता है यह इस तरह से रिलीज होने चाहिए हमरे ब्रेक यह केबल जाइंट है जन्हें कभी खोलना पड़ता है यह फॉर्क एंड ऑफ लिवर है अगर ब्रेक जाम हो जाए तो इस पर हलका से टैप करें तो रिलीज हो जाने चाहिए कई पर केबल पर जाती है तो यह टैप करने से खुल जाती है नहीं तो ब्रेक सिलेंडर का नट क्लोक वाइज गुमाने से भी जैसे हम ब्रेक पैड चेंज करते हैं तो रिलीज हो जाते है बन जाते है उन में ये नच के सिलंडर जिस टॉप के वहते हैं अलग-अलग टाइप के अलग-अलग नट से देखिए ये अलग टा इप के सिलंडर दिखाया गयाहा। किसी का बाहरे किसी का अंदर, और यह कि अंदर, कि तरफ है, साइज भी अलगे हरका, अगर ज्यादा समझ्या हो तो ब्रेक कलिपर की यह बेज़ वाली इसको निकाल कर भी हम रिलीज कर सकते हैं अगर किसी भी तरह से हमारे बडर रिलीज नहीं हो रहे था है अगर केबल सीधी है तो हम इसका केबल जयैंट की पिन निकाल कर भी release करने की कोशिस करते हैं कहीं भी केबल में सारब बैंड नहीं होना चाहिए और आसानी के कि não boca में इनर केबल आसानी से आगे पीछे ओनी चाहिए किसी प्रकार की रोकाउट नहीं होनी चाहिएं एके सर्कुलर में में होती हुई सीधा पर एक सिलंडर से जुड़ गई है केबल को अगर चेंज करना है दोनों ये खोलने पड़ेंगे यहां से फॉर्क एंड से भी खोल के इस केबल को चेंज करते हैं सब कुछ हो जाने के बाद हमें आज से इन प्रेक पैड्स को हिला कर देख लेना चाहिए कि ये रिलीज अवस्ता में हो और प्रेक इंडिकेटर दोनों ब्रीन हो धन्यवाद दोस्तों